Hello there, welcome back to our channel. मैं हूं Gourav Kabra और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इस बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में। आप सभी जानते हैं कि हम लोग CMA Final SFM के रिवीजन कर रहे हैं, जिसकी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रही होगी। जस्ट इन केस आपने पुराने लेक्चर्स नहीं देखे हैं अभी तक तो जाकर के जरूर देखिए। दो चैप्टर्स ऑलरेडी रिवाइज हो चुके हैं और आगे का रिवीजन आया यहाँ से आगे बढ़ रहा है। आज जिस चैप्टर को हम शुरू करने वाले हैं, इस चैप्टर की मैं क्या ही महिमा गिनाऊं, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन पर टर्म यहां से आने के चांसेस हैं। नाउ आई नो मैं बोलूंगा कि ये चैप्टर बहुत ज्यादा आसान है, आप बिलीव नहीं करोगे, बट सच्चाई यही है कि अगर एक सिस्टमैटिक तैयारी और एक सिस्टमैटिक तरीके से हम इस चैप्टर को पढ़े तो इस चैप्टर में बहुत ज्यादा कुछ नहीं है एंड कुछ नियमित सवाल हैं जो कि बार-बार आते हैं, और अगर आपने उस पर ख्याल रखा, अगर आपने अच्छी प्रैक्टिस करी तो आप इस चैप्टर में पक्के हो सकते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं Derivatives चैप्टर की, जिसको शायद आपने ये सुन करके ही नकार दिया होगा कि इजी बोल दिया इस चैप्टर को, ये तो इजी है ही नहीं, बट सच्चाई यही है। अगर हम अपनी क्लास की भी बात करें, मेरे ख्याल से जो क्लास कर रखे होंगे बच्चे वो आकर के कमेंट में डाल देंगे अपने, अ, जो भी ऑब्जर्वेशंस थे वो। बट एक डेडिकेटेड अगर हम C M, CMA final level के SFM का अप्रोच लेकर के चलें तो मैं आपको दिखा भी दूंगा कि एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, what are the set of questions that are being asked in the question. इसके अलावा there are certain fancy stuffs, अब वो फैंसी चीजें जो हैं उसको कितना हद तक प्रैक्टिस कर सकते हैं, कितना कुछ समझ सकते हैं, उन सब चीजों पे भी बात करेंगे। बट इसके अलावा ऑब्वियसली ये रिवीजन में बहुत कुछ है। इस रिवीजन के हमेशा की तरह दो पार्ट्स बना रहा हूं मैं। पहले पार्ट में हम सारे फॉर्मूले को ब्रश अप करेंगे, कुछ फैंसी स्टफ्स को छोड़ेंगे, कुछ को स्कोप में नहीं रखा है मैंने रिवीजन के जानबूझ करके, because this is a very big chapter, ये बहुत बड़ा चैप्टर है। कुछ एक ऐसे एरियाज हैं, आप जानते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूं, उनको मैंने स्कोप के बाहर रखा है, ऑल्दो नोट्स में कई चीजें कवर्ड हैं। इसके अलावा पार्ट टू आएगा जिसमें मैं आपको कई सारे सवाल पास्ट टर्म पेपर के सॉल्व करवा रहा हूं। गोज विदाउट सेइंग, इस पूरे नोट्स को अगर आपको पाना है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, link is waiting for you. And इसके अलावा for those who have their examination little further, अभी अभी ऐसा है कि एकदम सामने नहीं है सर एग्जाम हमारा, हमारा थोड़ा सा दूर है, and you, you are just looking for a class और looking for SFM lectures, definitely you are at the right spot. SFM lectures की भी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए अभी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सारे बच्चे पढ़ाई के मन से आए हैं तो शुरुआत कर देते हैं रिवीजन। और अभी रिवीजन में पहले फॉर्मूले ब्रश अप कर लेते हैं पार्ट वन में। Let's get started. Part one यहाँ पे शुरू हो रहा है जहाँ पे एक एक करके हम कई सारी चीजों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जो शुरुआत कर रहे हैं वो है topic of pricing of forward और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स। फॉरवर्ड और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स क्या होते हैं याद दिला देना चाहता हूं। ये डेरिवेटिव के काफी इंपॉर्टेंट अग्रीमेंट्स हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जहां पे आप किसी भी अंडरलाइंग को चाहो तो आज ही कमिट कर सकते हो खरीदने या बेचने का, at a specified price. यानी एग्जाम्पल के तौर पे अगर मुझे एक साल बाद डॉलर्स खरीदने हैं, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, मुझे एक साल बाद डॉलर्स खरीदने हैं तो मैं आज ही एक ऐसा अग्रीमेंट कर सकता हूं विद द डीलर जिससे मुझे डॉलर खरीदने को मिल जाएंगे at the rate specified today. तो आज की ही रेट होगी लेकिन डॉलर तय हो जाएंगे। अच्छा, डॉलर कब मिलेंगे भैया? एक साल बाद मिलेंगे। सो सिर्फ रेट तय होती है यहाँ पे, लेकिन बाद बाकी सारी एग्जीक्यूशन, सारी पेमेंट जो कुछ भी है सब होती है टुवर्ड्स द एंड. इस तरह के जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं ये आमतौर पे हेजिंग करने के लिए यूज होते हैं और एग्जाम में भी इन पे हेजिंग पे काफी सवाल आते हैं। बट हेजिंग तक हम पहुंचे उससे पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जिसे हम कहते हैं थियोरेटिकल फॉरवर्ड प्राइसिंग, जिसमें हम ये सीखते हैं कि फॉरवर्ड प्राइसिंग कैसे होनी चाहिए ताकि वहां कोई आर्बिट्राज ना हो सके। अगर आर्बिट्राज हो सकेगी तो फिर ऑब्वियसली हमें वो आर्बिट्राज के अराउंड भी सवाल आते हैं एग्जाम में और हमें शो करना पड़ता है कि हम कैसे आर्बिट्राज करेंगे। है बहुत आसान, सारी जानकारी यहाँ पे मिल रही है। आइए जी, सबसे पहले एक फॉर्मूला देखने को मिलेगा हमें, जो फॉर्मूला होता है F is equal to S zero into E to the power R T. अब इस फॉर्मूले को देख करके किसी भी बच्चे को घबराने की कोई जरूरत नहीं है, ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी हमें ये सिखाता है कि अगर आपको फ्यूचर वैल्यू चाहिए तो उसके लिए आपको चाहिए प्रेजेंट वैल्यू और आपको एक फैक्टर चाहिए जो कि usually one plus R to the power N होता है। यहां पे भैया ई आर टी क्यों किया? क्योंकि Derivatives के पूरे चैप्टर में हम कॉन्टिन्यूअस रेट्स की बात करते हैं एंड जहां कॉन्टिन्यूअस रेट्स आती है वहां पे टाइम वैल्यू ऑफ मनी का भी फॉर्मूला बदल जाता है and the formula becomes F V is equal to P V into E to the power R T. अब वही सेम फॉर्मूला यहां पे आ रहा है। एफ पी के जगह हो गया फ्यूचर प्राइस या फिर फॉरवर्ड प्राइस और पीवी के जगह हो गया आज का प्राइस जिसे हम कहते हैं स्पॉट प्राइस। सो एकदम लॉजिकल लग रहा है, F is equal to S zero into E to the power R T. इस फॉर्मूले के हर एक आइटम को मैंने समझाया है आपको। यहाँ आर जो होता है वो रिस्क फ्री रेट होता है, यानी हमेशा जो रेट ऑफ रिटर्न आप यूज करने वाले हो वो एक रिस्क फ्री रेट होना चाहिए। इसके अलावा T is equal to number of years, वैसे नंबर ऑफ ईयर्स बोलते हैं लेकिन अधिकतर सवाल मंथ्स में आते हैं, तो ऐसे में आपको part of a year calculate करना पड़ सकता है। फॉर एग्जाम्पल सवाल में तीन महीना आया तो तीन महीना होता है 0.25 ऑफ अ ईयर। ये कंप्यूट कैसे हुआ? फॉर्मूला लगा देना 12 by N. So basically place your number of months in the numerator, divide कीजिएगा 12 से and yes you will get the part of the year you are talking about. मुझे पता आपके मन में ये भी घबराहट होगी कि भैया ये e to the power R T भूल गए, भैया हमको तो याद नहीं आ रहा कैसे कैलकुलेट होता है। घबराइए मत, नोट्स में कवर्ड है। E to the power R T calculate करने के लिए हमें जो भी, जैसे मान लो पावर में कुछ भी आया, e to the power 0.25 आया, तो हमें 0.25 सबसे पहले अपने कैलकुलेटर में लिखना पड़ेगा, दैट स्टेप नंबर 1। स्टेप नंबर 2 होगा इसको डिवाइड करना है बाई 4095। It is a magical number, you need to remember this. तो आपको इसको डिवाइड करना है by 4095। Once you have divided, divided this by 4095, you need to add 1, you need to add 1 and then equal to press करके आराम से वेट कीजिए। इसके बाद into equal to के कॉम्बिनेशन को प्रेस करना है 12 बार।
तो ये पूरा प्रोसेस कैसे होगा? कैलकुलेटर में टाइप करेंगे 0.25, डिवाइड करेंगे 4095 से, ऐड करेंगे 1, प्रेस करेंगे इक्वल टू, फिर शुरू करेंगे इनटू इक्वल टू की कहानी 12 बार। जैसे ही आप ये काम करोगे आपका e to the power R T आ जाएगा। अब यही चीज हम लोग को ऊपर यूज करनी पड़ेगी, जहां जहां फॉर्मूला दिखेगा वहां वहां e to the power R T use करेंगे। अच्छा, ये फॉर्मूला सिर्फ इतना ही नहीं है, इसमें और भी कई वेरिएंट्स हैं। जैसे कि अगर हम वेरिएंट की बात करें तो कई सवाल ऐसे आते हैं जिसमें कुछ अंडरलाइंग डिविडेंड होता है। अंडरलाइंग डिविडेंड ऐसा हो सकता है कि अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट 3 महीने का है तो पहले महीने के एंड पे, दूसरे महीने के एंड पे या फिर तीसरे महीने के एंड पे आपको डिविडेंड दिया हुआ हो सकता है। अगर आपके मैच्योरिटी से पहले कोई डिविडेंड आ रहा है तो आपको उस डिविडेंड को साइड करना पड़ता है, क्योंकि डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट्स को जो भी परचेस करते हैं उनको डिविडेंड मिलते नहीं है। तो ऐसे में डिविडेंड की जो भी प्रेजेंट वैल्यू है उसको डिडक्ट करना जरूरी है from the spot price, and वही एग्जैक्टली हम यहां कर रहे हैं। हम स्पॉट प्राइस में से जो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ डिविडेंड है उसको करते हैं माइनस, एंड then फिर उसको कंपाउंड करते हैं यूजिंग द पावर, और I would say using the factor e to the power R T. तो एकदम सिंपल सा हिसाब किताब है कि भाई प्राइस में present value of dividend included है तो वो हटा दो। इसके अलावा प्रेजेंट वैल्यू ऑफ डिविडेंड निकलता कैसे वो भी आसान है। इसके लिए डिविडेंड की अमाउंट लीजिएगा और उसको पीवी करने के लिए divide by e to the power जो भी आरटी होगा वो कीजिएगा। सवाल है इसके ऊपर में, मैं सवाल में प्रैक्टिस करवा दूंगा। अच्छा, कई बार डिविडेंड की एब्सोल्यूट अमाउंट नहीं देते हैं और कई बार ये लोग कॉन्टिन्यूअस डिविडेंड रेट ही दे देते हैं, यानी डिविडेंड्स भी कॉन्टिन्यूअस रेट से आ रहा है। ऐसे में आप डायरेक्टली अपनी रेट में ही उसकी एडजस्टमेंट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने रिस्क फ्री रेट में से जो हमारा डिविडेंड वाला रेट है उसको माइनस किया और फिर उसको टी से मल्टीप्लाई किया। Now this is another way of solving the same silly problem, बस इसमें कंडीशन इतनी सी है कि डिविडेंड अमाउंट में नहीं देना चाहिए, डिविडेंड देना चाहिए कॉन्टिन्यूअस रेट के हिसाब से। अगर होगा तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करना आपका काम हो जाएगा। इसके अलावा हम लोग को कमोडिटीज के केस में कन्वीनियंस यील्ड और स्टोरेज कॉस्ट भी देखने पड़ते हैं। तो अगर कन्वीनियंस यील्ड कभी भी सवाल में हो तो उसको पीवी करके माइनस करना, और अगर स्टोरेज कॉस्ट हो तो पीवी करके ऐड करना। जब ये एडजस्टमेंट आप अपने स्पॉट प्राइस ऑफ कमोडिटी में कर चुके होंगे तभी जाकर के e to the power R T से इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा। ये भी एक तरह से वही काम करवाता है कि भाई कमोडिटीज के केस में आपको कन्वीनियंस यील्ड भी मिलती है, यानी कि लेके बैठने का फायदा होता है, और दूसरा स्टोरेज का खर्चा लगता है अगर आप यही काम फिजिकली करते हो तो। पर अगर यही कागजों में करोगे, डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट्स में करोगे तो लगने वाले नहीं है। जाहिर सी बात है इनकी हमारे कोई जिंदगी में जरूरत नहीं है, हम इनको हटाएंगे यहां से। Clear? So we are going to do what? We are going to do, uh, convenience yield को यहां पे करेंगे माइनस और स्टोरेज कॉस्ट को करेंगे ऐड। क्लियर? परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं। Next step is F is equal to e to the power R minus, वही सेम फॉर्मूला है, अब की बार कॉन्टिन्यूअस रेट्स के लिए, ठीक है ना। This time it is being given for continuous rates.
और कोई डिफरेंस नहीं, ठीक है, परफेक्ट। अब आते हैं आर्बिट्राज प्रोसेस पे। अगर मैं आर्बिट्राज प्रोसेस की बात करूं, अगर मैं आर्बिट्राज प्रोसेस की बात करूं तो भाई यहां पे गजब का आर्बिट्राज प्रोसेस होता है। यहां पे आपको ये चेक करना है कि आपके हिसाब से जो फॉरवर्ड प्राइस आनी चाहिए एज पर द फॉर्मूला, वो होती है थ्योरेटिकल प्राइस। इसको आपको कंपेयर करना है against the forward price. So basically forward price अगर आपके थ्योरेटिकल प्राइस से, यानी आपके कैलकुलेटेड प्राइस से अगर फॉरवर्ड प्राइस आपको ज्यादा मिल रहा है, तो in that case you need to short the forward, क्योंकि फॉरवर्ड महंगा है, और दूसरा आपको लॉन्ग करना पड़ेगा स्पॉट। जाहिर सी बात है स्पॉट को लॉन्ग करने के लिए आपके पास रिस्क फ्री रेट पे बोरोइंग करने की एक रिक्वायरमेंट आएगी। इसके अलावा फॉरवर्ड प्राइस अगर कम है देन द थियोरेटिकल प्राइस, तो उस केस में आपको फॉरवर्ड को लॉन्ग करना पड़ेगा और शॉर्ट करना पड़ेगा स्पॉट को, जो पैसे आएंगे उसको इन्वेस्ट करना पड़ेगा एट रिस्क फ्री रेट। अगेन इस पे एक सवाल है, मैं पूरा सवाल कराऊंगा तब आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये था आपका फर्स्ट सेक्शन, जिस सेक्शन में हमको प्राइसिंग ऑफ फॉरवर्ड या फिर फ्यूचर्स सीखना था और हमने अच्छे से एक बार वापस रिवाइज किया है। Next up is valuation of forward या फिर फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट। अगर मैं वैल्यूएशन की बात करूं तो तीन फॉर्मूलों पे अगर आपने गौर किया तो आपका काम बन जाएगा। हालांकि मैं फिर भी बता दूं, एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि ज्यादातर केसेस में इंस्टीट्यूट ना आपके साथ ये गेम थोड़े कम ही खेल रहा है, ठीक है। So institute at least for CMA final I can say कि क्या हो रहा है, they are not asking you the first formula, क्योंकि इसका कोई मतलब ही नहीं बनता है। आप जब वैल्यूएशन कंप्लीट, अ, शुरू करोगे एट इनिशिएशन, तो उस केस में वैल्यूएशन हमेशा जीरो आएगी if the forward is correctly valued. अगर फॉरवर्ड करेक्टली प्राइस्ड नहीं है, फ्यूचर्स करेक्टली प्राइस्ड नहीं है, तो उस केस में तो आर्बिट्राज प्रॉफिट आएगा ही आएगा। लेकिन अगर ठीक से प्राइस्ड है तो उस केस में valuation has to be zero at initiation. इसके अलावा ड्यूरिंग द लाइफ का एक बढ़िया फॉर्मूला बनता है, लेकिन ये फॉर्मूले पे कोई खास क्वेश्चन आता नहीं है, ठीक है। इस फॉर्मूले में होगा क्या, बहुत सिंपल है, आपको वैल्यूएशन करनी है of the forward contract during the life, यानी हो सकता है छह महीने का फॉरवर्ड था, आप तीन महीने बाद उसकी वैल्यूएशन पता करना चाह रहे हैं। उस केस में उसी दिन का जो भी प्राइस होगा वो आपको लेना पड़ेगा spot price, so that is S T, छोटा वाला टी। इसके अलावा आपकी जो भी फॉरवर्ड रेट पहले से तय की हुई थी उसको आपको डिस्काउंट करके यहां तक लेकर के आना पड़ेगा। तो जितना भी टर्म बाकी है फ्रॉम छोटा टी टू बड़ा टी, उस टर्म के लिए आपको डिस्काउंटिंग करनी पड़ेगी and you will have to bring your forward price back. जब आप ये काम करोगे, now you will be able to compare the spot price with the forward price and you will get the valuation. हालांकि इसको हमने क्लास में इतने डिटेल में और इतने अच्छे से डिस्कस किया है, मैंने इसको आपको फुल प्रूफ दिया था और बताया था why this is not actually a comparison of spot price with the forward price, rather this is the gap between the forward price of two different dates, correct. तो वही एक डिफरेंस था, इसको क्लास में बहुत अच्छे से हमने कवर किया और बहुत बढ़िया से इस पे एक मैं कह सकता हूं डिस्कवरी करी कि एक्चुअल में फॉर्मूला क्या है। बट हाँ, रिजल्ट आपको चाहिए तो इस फॉर्मूले से काम हो जाएगा।
इसके अलावा अगर हम वीटी की बात करें तो वीटी का फॉर्मूला बहुत सिंपल है। आपको एक्सपायरी पे ये चेक करना है कि एक्सपायरी पे स्पॉट प्राइस क्या चल रहा है और आपको ये देखना है कि भाई अपने क्या फॉरवर्ड प्राइस पे तय किए थे ये काम होने का। अब इधर आएगी प्रॉब्लम काफी सारे बच्चों को, जो लोग ना कॉन्सेप्ट्स ठीक से नहीं रूटेड होंगे ना, उनको प्रॉब्लम आएगी। अभी आप बोलेंगे कि सर ये VT is equal to formula लिखाया S T by F T, लेकिन मैं दरअसल इसको सॉल्व कराने वाला हूं F T minus F zero T से। अब बच्चे बोलेंगे ये फॉर्मूले में एस टी एफ टी कब से बन गया भाई, मतलब एस टी को एफ टी क्यों बना दिया आपने? तो देखो एक बहुत बड़ा इसके ऊपर कैविएट है। कैविएट ये है कि कोई भी फॉरवर्ड या फिर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो होता है उसकी एक्सपायरी पे स्पॉट प्राइस और फॉरवर्ड प्राइस कॉन्वर्ज हो जाता है, यानी कि वो सेम हो जाता है। अब जब सेम हो जाता है तब आप इधर एस टी लिखो या एफ टी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन कई सवाल ऐसे हैं किताबों में भी, एग्जाम में भी आए हुए हैं, जहां पे एक्सपायरी के दिन भी आपका स्पॉट प्राइस और आपका फॉरवर्ड प्राइस अलग-अलग है। तब क्या करोगे? तब बहुत बुरे फंसोगे अगर आपने ये फॉर्मूला अंधाधुन यूज किया तो। दरअसल ये फॉर्मूला होता है ये, इस फॉर्मूले का हमने क्लास के अंदर बहुत बढ़िया से डिस्कशन किया है और अभी भी अगर पार्ट टू में आप देखोगे तो एक सवाल आपको मिलेगा ऐसा कम से कम जिसमें आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना पड़ सकता है, बट विथ एफ टी। तो जो भी होगा उसका थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। This is the formula that is going to be tested in the exam, मुझे लगता है। इसके अलावा risk management using futures contract. अब अगर आप अपने एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो के बीटा को कम बेसी करना चाहते हो ना, so that you can do एकदम आइडियली, एंड ये करने के लिए आपको अपने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स को बाय या फिर सेल करना पड़ता है। टिपिकली अगर आप अपने बीटा को कम करना चाहते हैं तो आप निफ्टी के इंडेक्स को, इंडेक्स के फ्यूचर्स को शॉर्ट करते हैं, और अगर आपको अपने बीटा को बढ़ाना होता है तो आप निफ्टी के इंडेक्स फ्यूचर्स को लॉन्ग करते हैं। इसको लॉन्ग करें या शॉर्ट करें वो पता चल जाएगा आराम से, एक फॉर्मूला लगाना होगा। फॉर्मूला ये है कि आपको अपने वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो लेनी होगी and then you will have to apply the formula कि आपका टारगेट क्या है बीटा का वर्सेस आपका बीटा का पोर्टफोलियो अभी फिलहाल क्या है, मतलब पोर्टफोलियो का बीटा क्या है, करेक्ट। बीटा का पोर्टफोलियो क्या होता है, पोर्टफोलियो का बीटा। सो बेसिकली आप अपने टारगेट और अपने पोर्टफोलियो इन दोनों को कंपेयर करेंगे और जितना आपको बीटा डिफरेंशियल चाहिए उसको आप यहाँ फॉर्मूले में डालेंगे। इसके अलावा यहाँ पे निफ्टी का फ्यूचर्स का जो प्राइस है, इंडेक्स का जो प्राइस है, वो आप लोगे नीचे और उसकी लॉट साइज लोगे मल्टीप्लीकेशन में। जब आप ये काम करोगे तो फिर आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने कॉन्ट्रैक्ट्स लॉन्ग या फिर शॉर्ट करने पड़ेंगे in order to change your exposure towards the systematic risk. तो ये अपने एक्सपोजर को मैनेज किया जा सकता है, कम बेसी किया जा सकता है, और ये एक्सपोजर को कम बेसी करने के लिए ये फॉर्मूला लगेगा। अब बस एक बात का ध्यान रखिएगा कि अगर आप अपने बीटा को बढ़ाना चाहते हैं, if your target beta is more then you will have to long the contracts, and if your target beta is less than the existing beta, then in that case you will have to short the Nifty contracts. ये चीज वैसे यहाँ पे अच्छे से लिखी हुई है, लॉन्ग कब होगा, शॉर्ट कब होगा, जब रिजल्ट पॉजिटिव आएगा तो लॉन्ग होगा और नेगेटिव आएगा तो शॉर्ट होगा। सिंपल सी कहानी है।
आगे बढ़ते हैं, next up is options. Options गजब की चीज है। ऑप्शंस के नाम पे हमें कॉल और पुट पढ़ना पड़ता है। वैसे बोलने के लिए दो ही चीजें हैं, टू डायमेंशनल नहीं है ये, ये एक्चुअली फोर डायमेंशनल है। ये कॉल पुट के साथ में लॉन्ग कॉल और लॉन्ग पुट भी समझना पड़ता है। अब ये long call long put, short call short put क्या है, ये समझाने के लिए मैं एक बहुत सिंपल सा आउटलुक आपको क्लास में भी कराया था, अभी वापस रिवाइज भी करा रहा हूं। आपको ये देखना है कि भैया आपका जो आउटलुक है, ठीक है, वो क्या है, आप बुलिश हो कि बेरिश हो। अभी वन फाइन डे एक स्टूडेंट ने मुझे क्वेरी करी थी कि सर बुलिश बेरिश का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो मेरे ख्याल से एकदम ही अनजान है, स्टॉक मार्केट एकदम नहीं जानते कि बुलिश बेरिश क्या होता है। मैं फिर बता दूं कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके स्टॉक प्राइसेस और आपका मतलब इंडिया की बात करूं तो इंडिया का अगर आपको लगता है निफ्टी ऊपर जाने वाला है, स्टॉक्स भी साथ-साथ ऊपर जाने वाले हैं, तो आप एक बुल हो, बुलिश हो। और अगर आपको लगता है कि नहीं यार ये सब बक-, बकवास है और निफ्टी भी गिरेगा और साथ-साथ सारे शेयर्स भी गिरेंगे, तो आप बेरिश हो। बेसिकली आपका आउटलुक या तो बुलिश या बेरिश होता है, आपको ऊपर जाता है या नीचे जाता दिखता है बाजार। तो ऐसे में आप बुल हो, मान लेते हैं आप क्या हो, बुल, तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं। अगर आप बुल हो तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप प्रीमियम पे करो या तो रिसीव करो। अगर आप पे करना चाहते हो तब आप लॉन्ग कॉल पोजीशन ले लो, क्योंकि कॉल ऊपर जाते हुए शेयर्स पे लगता है। अगर आपको ऊपर जाते हुए शेयर पे बेटिंग करनी है तो फिर कॉल पे किया जाता है, और क्योंकि आपको खुद को लगता है हाँ शेयर प्राइस ऊपर ही जाएगा, तो इस कॉल को खरीदने में मतलब एडवाइज्ड है, ठीक है, मेरी सलाह नहीं है, it is advise to long call. अब आप जब लॉन्ग कॉल करोगे then you will pay a premium, and अगर कल को शेयर प्राइस या फिर जो भी अंडरलाइंग प्राइस है वो ऊपर चला जाएगा तो आपको फायदा होगा। इसके अलावा अगर आपको प्रीमियम पे नहीं करना, उल्टा आपको प्रीमियम रिसीव करना है, क्या ऑप्शन है? एकदम ऑप्शन है। उस केस में आप किसी ऐसे बंदे को उठाओ, ऐसे बंदे को ढूंढो जो खुद बहुत पेसिमिस्टिक है, तो वो आपको पुट की डिमांड करेगा आपसे, आप उसको पुट बेच देना। So he will buy a put from you, you need to sell the put to him और हर। ऐसे में आप अपने पुट को शॉर्ट करोगे। इसके अलावा ऑब्वियसली आपका आउटलुक बेरिश भी हो सकता है। अगर आपका आउटलुक बेरिश है और आप प्रीमियम पे करना चाहते हैं तो अगेन लॉन्ग पोजीशन एस्टैब्लिश कर सकते हैं, but this time in a put. And इसके अलावा अगर आपको प्रीमियम रिसीव करने का मन है तो उस केस में कॉल को शॉर्ट करने से भी आपका काम बन जाएगा। ये सुनने में समझने में जितना ज्यादा सिंपल लगता है, ऑब्वियसली इसको एक बार वापस ग्रैब करने में टाइम लगेगा। For those who had studied class में बहुत अच्छे से इसको हमने कैप्चर किया है। अगर आपने ठीक ठाक रिवीजन किया होगा तो ये याद है, और अगर ठीक ठाक रिवीजन नहीं किया तो लग जाओ काम पे, थोड़ी देर पॉज कर लेना और सोचना इसके बारे में क्या क्या बातें हो रही है।
इसके अलावा प्रॉफिट या लॉस जो भी अपना कैलकुलेट होता है ऑन द ऑप्शंस, वो भी यहाँ पे प्रॉपर मैंने बता रखा है। जैसे लॉन्ग कॉल की अगर मैं बात करूं तो इसका जो पे ऑफ होता है वो होता है maximum of zero comma S T minus X. अब यहाँ इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसका पे ऑफ जीरो से नीचे नहीं जा सकता। जो भी ऑप्शंस को खरीद लेता है वो कभी हार नहीं सकता, उसका पे ऑफ कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। That is why the formula is written as maximum of zero comma S T minus X. इसके अलावा लॉन्ग पुट में भी यही होगा, लेकिन अब की बार x माइनस एस टी हो जाएगा क्योंकि हम नीचे जाते हुए कॉन्ट्रैक्ट पे, अ, पोजीशन बनाए हैं। तो यहाँ पे max of zero comma X minus S T होगा। इसके अलावा शॉर्ट में यही ऊपर वाले पे ऑफ होंगे, बस माइनस करके आ जाएंगे, क्योंकि अगर लॉन्ग को कुछ पे ऑफ मिलेगा तो शॉर्ट को देना पड़ेगा। शॉर्ट को पैसे चुकाने पड़ सकते हैं, लॉन्ग नहीं चुकाएगा कभी भी पे ऑफ, लेकिन पे ऑफ शॉर्ट को चुकाना पड़ सकता है। वही शॉर्ट पुट के लिए भी पुट वाला ही सेम फॉर्मूला है, x माइनस एस टी सब सही है, बस आगे लग जाएगा माइनस। अब बात करते हैं प्रॉफिट की। अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट होता है pay off minus C zero for long call, यानी लॉन्ग कॉल करने के बाद में अगर आपको कुछ पे ऑफ मिला तो जाहिर सी बात है ये आपका इनफ्लो होगा, और आपने इसको, अ, खरीदा था तो आपने एक कॉल प्रीमियम पे किया होगा, so that will be deducted. तो अब जाकर के आपका प्रॉफिट आएगा। सो पे ऑफ में से प्रॉफिट, अ, पे ऑफ में से आप माइनस करते हैं प्रीमियम अमाउंट। यही सेम काम आपको लॉन्ग पुट में भी करना है। लॉन्ग पुट में भी आपको एक पे ऑफ मिल सकता है अगर शेयर प्राइस नीचे गया तो, बट ऐसे में आपने क्योंकि एक प्रीमियम पे किया था तो आपका प्रॉफिट थोड़ा सा कम होगा। That formula would be pay off minus P zero as well. लेकिन अगर इसी के विपरीत हम प्रॉफिट की कैलकुलेशन करें फॉर शॉर्ट पोजीशंस तो एग्जैक्ट उल्टा होगा, जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा। So it will become C0 minus payoff and P0 minus payoff respectively for short call and short put. Break even prices की बात करें तो ब्रेक इवन प्राइस वो प्राइस होते हैं जहां पे लॉन्ग और शॉर्ट दोनों एकदम आकर के सेम ऐसी पोजीशन पे आ गए कि दोनों का प्रॉफिट या लॉस जीरो हो रहा है। ऐसे सिचुएशन के लिए एक छोटा सा इक्वेशन है जिसको ख्याल रखना है, वो है x प्लस सी जीरो। यानी अगर price x plus C zero हो जाता है तो कॉल का लॉन्ग और शॉर्ट एक ही जगह आके खड़ा हो जाता है, और वैसे में no profit no loss situation देखने को मिलती है दोनों ही काउंटर पार्टीज को। अगर यही काम हम करना चाहें इन केस ऑफ पुट्स तो फॉर्मूला होता है x minus P zero. So one formula is x plus C zero, the other formula is x minus P zero, और ये लॉन्ग और शॉर्ट के लिए कॉमन होता है। इसके अलावा मनीनेस एक छोटा सा और एक, अ, ऑप्शंस में है चीज। मनीनेस में हम ये चेक करते हैं कि हमको अभी क्या पे ऑफ मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो भाई बहुत सिंपल सी बात है, अगर आप कॉल खरीद के बैठे हो तो अगर एस टी यानी प्राइस ऑफ द स्पॉट और price of the underlying at the end of the term अगर ये आपके एक्सरसाइज प्राइस से ज्यादा हो जाए तब आपको कुछ ना कुछ तो मिलेगा, so you are in the money. अगर ये एग्जैक्टली एक्स पे आ जाए तो you are at the money, और अगर ये एक्स से कम रहे तो, तो आपको कुछ नहीं मिलेगा जी, क्योंकि प्राइस ऊपर नहीं जा, जा करके नीचे चला गया। तो आपने क्योंकि कॉल खरीदा था तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, the pay off will be negative नेगेटिव हो नहीं सकता तो जीरो ही हो जाएगा। नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता? फॉर्मूले में लिखा हुआ है, तो ये नेगेटिव हो नहीं सकता, it will be zero. And ऐसे केस में हम बोल सकते हैं that we will have, uh, our call out of money. यही चीज पुट के लिए एग्जैक्ट उल्टी होती है, अगर प्राइस ऊपर चला जाता है तो ये आउट हो जाता है, एक्स पे रहता है तो एट होता है, और अगर ये प्राइस आपके दिए हुए प्राइस एक्सरसाइज प्राइस से नीचे चला जाता है तो उस केस में ये इन द मनी कहलाया जाता है। इसके अलावा minimum and maximum value of options के ऊपर में भी हमने फॉर्मूले पढ़े हुए हैं। इन फॉर्मूलों को जस्ट एक बार देख लीजिएगा, अगर क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में तो ऑब्वियसली ये फॉर्मूले हैंडी हो जाएंगे। मिनिमम वैल्यू का अगर आप फॉर्मूला देखेंगे then that is maximum of 0 comma S T minus X ही होता है, बट एक्स को हमने एक्स, अ, पीवी किया हुआ है। Clear? So X has been done PV here. इसके अलावा अगर हम पुट ऑप्शंस की बात करें तो उसमें भी फॉर्मूला होगा maximum of 0 comma X minus S, लेकिन अगेन एक्स को हमने पीवी किया हुआ है। Market value will be S T, uh, sorry, maximum value will be S T and maximum value in case of put will be X divided by E to the power T minus T. Next up is put call parity. Put call parity की अगर मैं बात करूं तो पुट कॉल पैरिटी बहुत सिंपल है। इसके लिए आपको एलएचएस में पुट अप करना है P0 plus S0, यानी कि पुट का premium plus spot price. So put का प्रीमियम प्लस स्पॉट प्राइस, इन दोनों को मिलाकर के प्रोटेक्टिव पुट कहा जाता है। इसके अलावा आपको आरएचएस में पुट करना है call premium as well as your position in a risk free security. तो ये जो फॉर्मूला है वो है C zero plus X divided by E to power R T. इस पूरे के पूरे फॉर्मूले में एक बस चीज का ख्याल रखना है कि आपका जो एक्सरसाइज प्राइस दिया हुआ रहेगा फॉर कॉल एंड पुट वो दोनों सेम होना चाहिए। दूसरा, यही आपका फेस वैल्यू होना चाहिए on your risk free security. तो एक्स टिपिकली तीन वैल्यूज को एसरटेन करने में मदद करेगा। Number one, it will be the exercise price for call, number two, it will be exercise price for put, and number three, it will also be the face value on our risk free security. अब इस फॉर्मूले को भी अगर आप देखें तो इसमें प्रोटेक्टिव पुट और फिड्यूशरी कॉल, इन दोनों के पे ऑफ हर हाल में सेम होते हैं। इसका भी प्रूफ हमने क्लास में पढ़ा था और इस वजह से ये दोनों इक्वेशंस को सामने सामने खड़ा किया जा सकता है। इस इक्वेशन पे सवाल कैसा आता है? They will give you three information, कोई भी तीन इंफॉर्मेशन देंगे और चौथी इंफॉर्मेशन पे क्वेश्चन करेंगे। ऑब्वियसली पास्ट में इसके क्वेश्चंस आए हुए हैं और हम लोग इसके पार्ट टू में इसको कवर करने वाले हैं। इसके अलावा फॉरवर्ड पुट कॉल पैरिटी भी कुछ होता है। इस फॉर्मूले में आप एस जीरो को बस रिप्लेस कर देते हैं by the term F divided by E to the power R T. Now again this is very simple. अगर आपको एफ का फॉर्मूला पता है देन एफ का फॉर्मूला होता है S into E to the power R T, तो वही E to the power R T को उठा करके इधर ले आए, फॉर्मूला बन गया। क्लियर? ऐसे में आपको ये फॉर्मूला देखने को मिलता है और कल को अगर आप एक्सपायरी पे पहुंच जाओ तो आपको ये डिस्काउंटिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी एंड उस केस में ये फॉर्मूला बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बन जाएगा। It will be P zero plus F is equal to C zero plus X.
Next up is binomial model single period. अगर हम सिंगल पीरियड बाइनोमियल मॉडल की बात करें तो बहुत ही सिंपल सा मेथड है। इसमें आपको अपसाइड और डाउनसाइड प्रोबेबिलिटी एसरटेन करनी होती है। अपसाइड प्रोबेबिलिटी एसरटेन करने के लिए फॉर्मूला होता है e to the power R T minus D divided by U minus D, जहां पे यू और डी क्या होता है, it is the magnitude of up and down movement. तो अगर अप मूवमेंट होगा तो प्राइस जो है वो एस जीरो से बढ़ करके एस वन यू तक चला जा सकता है। सो ऐसे में हम इसका जो मैग्नीट्यूड है उसको डिफाइन करेंगे बाय you. वैसे ही डी भी मैग्नीट्यूड बताता है, बट अब की बार डाउनफॉल का, तो अगेन आप एस जीरो के अगेंस्ट कंपेयर करोगे एस वन डी, यानी एक साल बाद या एक मंथ बाद जो आपका स्पॉट प्राइस आने वाला है नीचे जाने के बाद में, उसको हम लेंगे and we will get the value of D. तो अगर आपके पास e to the power R T है, आपके पास यू है और आपके पास डी है, तो आप बड़े आराम से प्रोबेबिलिटी ऑफ अपसाइड कैलकुलेट कर सकते हैं। एक बार प्रोबेबिलिटी ऑफ अपसाइड आ गया तो प्रोबेबिलिटी ऑफ डाउनसाइड भी आ जाएगा वन में से माइनस करके। अब इसी को अगर आप देखें तो मैंने फॉर्मूला भी डिराइव, डिराइव कर रखा है कि ये कैसे होता है। तो भाई जो प्रोबेबिलिटी ऑफ अपसाइड है वो होता है S one U, probability of downside के बाद में होता है एस वन डी। आपको अगर इन दोनों पे पे ऑफ कैलकुलेट करना पड़े तो फॉर्मूला लगाइएगा। फॉर्मूला लगा करके पे ऑफ अगर कुछ आए तो उस पे ऑफ को आपको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करने के बाद उसकी डिस्काउंटिंग करनी है। So the formula will become pay off into probability plus pay off into probability, फिर इसकी डिस्काउंटिंग होगी by dividing it by e to the power R T. Two period binomial model को मैंने जानबूझ करके कवर नहीं किया है स्कोप इस रिवीजन में, क्योंकि वन पीरियड ही बहुत है, टू पीरियड तो और ज्यादा डेंजरस हो जाएगा। सो इसलिए मैंने रिवीजन में से बाहर किया है, क्लास में हमने इसके ऊपर सवाल बनाए हुए। Next up is delta hedging method, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है। तो डेल्टा हेजिंग मेथड में आपको दो स्टेप्स में कोई भी दो स्टेप्स फॉलो कीजिए, आपका कॉल या फिर पुट का वैल्यूएशन हो जाएगा। अगर आप कॉल का वैल्यूएशन करना चाहते हैं तो पहले उसका डेल्टा निकालेंगे। डेल्टा कैलकुलेट करने का मतलब है एच कैलकुलेट करना, and the formula is pretty straightforward. For this you will be taking your pay off under the call if the price moves up minus pay off under the call if the price goes down divided by the change in the spot price. तो जो भी हमारा स्पॉट प्राइस का शेयर प्राइस, सो हम इन दोनों के चेंजेस को ऑब्जर्व करेंगे। एच यूजुअली जीरो से ज्यादा ही आएगा और बाद में आपको बस एक बेसिक सा फॉर्मूला लगाना है to calculate C zero. The formula is H in the bracket S zero minus S one D, यानी कि expected lower price after the first month divided by e to the power R T. वही पुट ऑप्शन की बात करें तो उसमें भी सेम काम होता है, डेल्टा वापस वैसे ही निकलता है, लेकिन डेल्टा की वैल्यू लेस देन जीरो आती है, ठीक है ना। It can be equal to zero as well, but usually it is less than equal to zero. And यहाँ पे जो फॉर्मूला है वो भी इस तरह का बन जाएगा। Clear? The formula is very straightforward. इस फॉर्मूले को यूज करना, अपना रिजल्ट्स आ जाएगा।
After this we have Black Scholes model. Black Scholes model देखो मैंने आपके भले के लिए सारा का सारा यहाँ डिस्कस किया हुआ है, लेकिन फिर भी आपसे एक विनम्र निवेदन यही है कि अगर आपको देखना पड़े तो क्लास देख के जाइएगा एग्जाम से जस्ट पहले। ब्लैक शोल्स मॉडल एक ऐसा मॉडल है जिसमें अगर आपने एग्जाम से पहले क्लास नहीं देखी है, वीडियो नहीं देखा है तो समस्या में पड़ जाओगे। इसलिए एक बार इस वीडियो को देख जरूर लेना, इस वीडियो को नहीं बल्कि जो हमारी क्लास वीडियो उसको अच्छे से देख लेना। You will exactly get to know कि ये फॉर्मूला कैसे है और इसको कैसे सॉल्व करते हैं। क्लास में एकदम मजे से हमने इसको सॉल्व किया हुआ है और आपको भी ईजी लगा होगा ये पूरा टॉपिक। तो इसमें कॉल और पुट को कैसे वैल्यू करना है उसका पूरा इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है। Follow this and you will get your results. Next up is FRA. FRA are basically forward rate agreements. So ये दरअसल होते तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स ही हैं, पर इनकी जो अंडरलाइंग होती है वो होती है rate of interest. So underlying के ऊपर में बेटिंग होती है, रेट ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा वैसा प्लानिंग होता है। अब इस पे भी अगर हम चाहें तो इधर आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं इसका price. So pricing of FRA calculate करने के लिए हमें ये फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा और ये फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद में रिजल्ट आ जाएगा। अगेन इस पे कोई एग्जाम्पल होगा तो मैं करवाऊंगा, नहीं तो इस फॉर्मूले को ध्यान रखना। एफआरए को रिपोर्ट करते हैं as M into N FRA, तो यहाँ पे एन और एम के जो नोटेशंस हैं उनका ख्याल रखिएगा। जैसे मैं बता देता हूं what is M into N. अगर किसी एफआरए में लिखा है two into five FRA, तो इसका मतलब ये होता है कि दो महीने बाद इसका हाइपोथेटिकल लोन पीरियड शुरू होगा and it will range up to the end of five months, यानी कि ये तीन महीने का आपका हाइपोथेटिकल लोन का सवाल होगा। इसके अलावा हम लोग को पे ऑफ भी कैलकुलेट करना है ऑन लॉन्ग एफआरए। तो अगर आपने लॉन्ग एफआरए कर रखा है तो आपका पे ऑफ कैसे आएगा, फॉर्मूला इज गिवन। अगर आपने शॉर्ट एफआरए किया है तो आपका पे ऑफ कैसे आएगा, फॉर्मूला इज गिवन। फॉर्मूले में कुछ नहीं है, you will be comparing your reference rate with the FRA rate. इसको मल्टीप्लाई करेंगे नोशनल प्रिंसिपल से और बाद बाकी एडजस्टमेंट करेंगे for the difference in timing. यही सेम काम शॉर्ट एफआरए के लिए होगा, बस प्लस माइनस का जो फेर है वो फेर है। Final topic is cap and floor. Well, cap and floor are nothing but options. यहाँ पे कैप होता है option on the interest rate, जहां पे अगर इंटरेस्ट रेट उसके ऊपर गई तो हमें कमाई मिलेगी एंड अगर उसके नीचे गई तो कुछ नहीं देना है। वैसे ही फ्लोर होते हैं जहां पे अगर एक पर्टिकुलर लेवल ऑफ इंटरेस्ट से नीचे चला गया इंटरेस्ट तो हमें कमाई मिलेगी, अगर उससे ऊपर रहा तो कुछ नहीं मिलेगा। इन पे आपको पे ऑफ और पीएल अकाउंट कैलकुलेट करना आना चाहिए, ठीक है ना, पीएल की वैल्यू कैलकुलेट करना आना चाहिए। पे ऑफ के लिए फॉर्मूला होता है maximum of zero comma reference rate minus x into notional principal into N by twelve. इसके अलावा अगर आप पीएल कैलकुलेट करना चाहते हैं तो वही simple silly formula pay off minus premium, और अगर शॉर्ट पोजीशन है तो premium minus pay off.
फ्लोर के लिए भी फॉर्मूला पूरा लिखा हुआ है, x minus reference rate into notional principal into N by twelve. ये जीरो से कम नहीं होना चाहिए, अगर जीरो से कम हुआ तो जीरो ले लेंगे। और बात बाकी पीएल कैलकुलेट करना है फ्लोर में तो वो आसान है, पे ऑफ में से प्रीमियम माइनस करना या प्रीमियम में से पे ऑफ माइनस करना, ये लॉन्ग या शॉर्ट के हिसाब से आंसर होगा। सो बस दैट्स इट। इसी के साथ में मेरे ख्याल से हमारा पार्ट वन हो जाता है पूरी तरह कंप्लीट। हमने फॉर्मूले एक बार देख लिए, बात बाकी इन फॉर्मूलों को और बेहतर तरीके से ग्रिप अप करना आपकी जिम्मेवारी है। डिस्क्रिप्शन में आपको डाउनलोड करने के लिए नोट्स मिल जाएंगे, वहां से जाकर के इन पूरे नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए एंड इन फॉर्मूलों के साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड कीजिए। Once you have done that, उसके बाद पार्ट टू में चलिएगा, जो कि अगेन आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दी हुई होगी जहां से आप एक्सेस कर पाओगे। गोज विदाउट सेइंग, अगर आपको हमारा काम अच्छा लग रहा है, हमारे नोट्स अच्छे लग रहे हैं, हमारे ये रिवीजन लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं, तो प्लीज चैनल को थोड़ा सा सब्सक्राइब कर देना। At the same time in videos को लाइक शेयर कमेंट जरूर से करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों को इन सारे लेक्चर्स के बारे में बताइए, क्योंकि आपके लिए पेपर नंबर 14 SFM को आसान करने की जिम्मेवारी ले रखी है हम लोगों ने, एंड ऐसा डेफिनेटली होगा। तो बस अभी के लिए इतना ही रखता हूँ। I will see you in the next one. तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourselves, please and please पढ़ाई करते रहिए। बाद बाकी पार्ट टू आपका इंतजार कर रहा है, आपको प्लेलिस्ट में ऐसे कैसे नेक्स्ट वीडियो पार्ट टू मिलेगा जिसमें हम लोग कर रहे होंगे Derivatives की रिविजन। ठीक है, चलो बाय।